तो दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं मैं। आज हम बात करने वाले हैं देश में चल रहे एक ऐसे मुद्दे के बारे में जो कि एक ऐसा मुद्दा है जो कि किसानों से जुड़ा हुआ मुद्दा है। देखो, हम सभी जानते हैं कि जय किसान जय जवान का नारा एक बहुत ही फेमस नारा है और देश में दो लोगों की इज्जत हमेशा करनी चाहिए, किसान होते हैं, एक जवान होते हैं, एक देश की रक्षा करते हैं और एक अन्नदाता होते हैं जो कि हमारा पेट भरते हैं। ठीक, ये बात बहुत ही सही है। लेकिन अगर ऐसा क्या हो कि अगर किसान ये जवान अपने बारे में सोचने लग जाए, एक मिनट के लिए सोचिए आप कि देश का जो जवान होता है वो ये सोचे कि उसको पैसा मिलना चाहिए, अगर उसको पैसा नहीं मिलेगा तो देश की रक्षा करना बंद कर देगा। उसको वो अपनी मांग पे अड़ जाए, वो दिन रात सिर्फ एक ही मांग करे कि उसको ये चाहिए, उसको वो चाहिए, उसको वो चाहिए, और वो दूसरों के बारे में बिल्कुल ना सोचे। क्योंकि ये जो नारा दिया गया था जय जवान जय किसान का, ये त्याग के लिए दिया गया था कि किसान भी त्याग करता है, जवान भी त्याग करता है, दोनों अपने पूर्ण बल से काम करते हैं, देश की रक्षा करते हैं हर स्तर पर। कहीं पर बॉर्डर पर रक्षा की जाती है, कहीं पर समाज में और खाद्य सुरक्षा को लेकर रक्षा की जाती है। लेकिन जो इस बार का Kisan Andolan है, बयां किया जा सकता है और इसमें कोई शक नहीं है कि किसानों की जो मांग है उसको माननी चाहिए सरकार को, लेकिन किसान क्या मांग रहे हैं ये भी उनको जानना चाहिए। देखो, मैं चैनल पे ऐसे कोई बात नहीं करूँगा जो कि मैं अपने विचार सोचता हूँ। मैं आपको वो चीज़ बताने का प्रयास करूँगा जो कि डाटा पे है या फिर जो रिसर्च पे आधारित है या फिर कहीं पर हमने आर्टिकल में पढ़ा है, और उन सारी चीज़ों का मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप भी उन चीज़ों को पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं, क्योंकि आपका भी हक है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पहले सबसे बाद किसानों की मांग को लेकर बात करते हैं। किसानों ने दिसंबर में ही बता दिया था कि हम फरवरी में जाएंगे आंदोलन करने के लिए, दिल्ली जाएंगे। और किसान संगठनों ने भारत सरकार के सामने बारह मांगे रखी थी, एक दो नहीं बारह मांगे। अब सोचिए, मई में जनरल इलेक्शन है और फरवरी फरवरी में तय किया जाता है Kisan Andolan करने के लिए। आपको क्या लगता है ये पॉलिटिक्स से मोटिवेटेड है या नहीं? देखो, कहने के लिए आप बहुत कुछ कह सकते हैं, लेकिन जब दो महीने पहले ही, जनरल इलेक्शन के दो महीने पहले ही कोई कैंपेन, कोई होर्डिंग, ये सब दुनिया भर की चीज़ें की जाती हैं जो कि एक तरीके से मैं बोलूँ तो विपक्षी पार्टियों के द्वारा किया जाता है और सत्तारूढ़ पार्टियों को अपने लिए कोई बेस तैयार करने के लिए किया जाता है। लेकिन जब किसान सामने आ जाए, वो भी बारह मांगे लेकर, तो जाहिर सी बात है एक तरीके से मेन स्ट्रीम मीडिया में जो हमेशा modi modi हुआ करता था, अब modi modi नहीं होगा। वहाँ पे हमेशा आप कृषि कानून की बात होगी, कृषि के लिए बात होगी, रोज़ डिबेट में कृषि के लिए बात होगी, चौबीस घंटे कृषि के लिए बात होगी। लेकिन सबसे बुरी बात यहाँ पर यह है कि जो किसानों के द्वारा बताया जा रहा है वो हमेशा एमएसपी के बारे में बताया जा रहा है कि एमएसपी पर हमें कानून चाहिए, एमएसपी पे हमें गारंटी चाहिए। अब एक बात सोचिए, जिस एमएसपी की बात कर रहे हैं लोग, इस एमएसपी के अलावा आपको कितनी मांगे इनकी पता है? मैं शर्त लगा सकता हूँ कि ज़्यादा मांगे आपको पता नहीं होंगी।
और मैं ये तो हंड्रेड परसेंट सर लगा सकता हूँ कि बारह की बारह मांगे आपको बिल्कुल भी नहीं पता है, ठीक है। तो ये सब किस तरीके से प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि आपको सिर्फ उन बातों को बताया जा रहा है एमएसपी, एमएसपी, एमएसपी। और एमएसपी क्या है ये ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है, सच तो ये है। और एमएसपी सरकार तय करती है तो माल कौन खरीदता है, क्या सिर्फ सरकार ही माल खरीदती है या फिर प्राइवेट कंपनियां भी माल खरीदती हैं? ये एमएसपी पे गारंटी क्यों चाहते हैं? क्योंकि सरकार ने पहले भी बाईस फसलों पे एमएसपी दे रखा है गन्ना को छोड़कर, तो ये गारंटी क्यों चाहते हैं? ये सारी चीज़ें जो हैं ये कहते हैं कि हम बैठक करेंगे, बैठक करेंगे। अब तक पांच राउंड की बैठक हो चुकी है, लेकिन इन पांच राउंड की बैठक में सरकार ने ना भी कुछ रिवील किया है, ना किसान आंदोलन कर रहे संगठन के नेताओं ने कुछ रिवील किया है। मतलब ये कुछ बता नहीं रहे हैं, ये सिर्फ ये बता रहे हैं कि हम दिल्ली कूच करने वाले हैं, दिल्ली कूच करने वाले हैं। एक बात मेरे समझ नहीं आता है कि जब आप जानते हैं कि दिल्ली जो है देश की राजधानी है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, वहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा घनी है, वहाँ पर अगर थोड़ा सा भी अराजकता फैलाई जाती है, हिंसा की जाती है, तो पूरे दिल्ली का माहौल बिगड़ सकता है, ट्रैफिक बुरे तरीके से प्रभावित हो सकता है, किसी का जीवन भी इस चीज़ से कहीं ना कहीं प्रभावित हो सकता है। तो इन चीज़ों को लेकर क्या किसान इन चीज़ों को नहीं समझते हैं? खैर ये सब बातें सोचने वाली बातें हैं, क्योंकि ये ऐसे सवाल हैं जो कि हर एक व्यक्ति को किसानों से पूछना चाहिए। देश में सिर्फ किसान ऐसा नहीं है जिसकी भागीदारी है देश में, जीडीपी में या फिर हर व्यक्ति के जीवन में। ऐसे बहुत सारे क्षेत्र हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनकी जिम्मेदारी, जिनका पेशेवर काम यही है कि वो दूसरों को सुविधा प्रोवाइड कराते हैं। और देश ऐसे ही चलता है कि आप कोई सुविधा दूसरे लेते हैं, दूसरों की सुविधा आप लेते हैं, और हर व्यक्ति अपने अपने स्तर पर काम करता है, अपने अपने स्तर पर रोजगार पाता है, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं कि पंजाब के किसान क्यों, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इस पूरे किसान आंदोलन में आपको ज़्यादा किसान नहीं दिखेंगे, सिर्फ और सिर्फ पंजाब के किसान दिखाई देंगे। तो आखिर पंजाब के किसान, हरियाणा के किसान, उनको क्या फ़ायदा होने वाला है जो सबसे ज़्यादा वो ट्रैक्टर लेके निकल चुके हैं? अच्छा, ट्रैक्टर की बात करूं तो पूरे देश में सिर्फ चार परसेंट से ज़्यादा लोग नहीं है जिनके पास ट्रैक्टर अपना खुद का है, और ये संख्या पंजाब में तीस परसेंट की है। मतलब पंजाब में तीस परसेंट लोगों के पास अपना खुद का ट्रैक्टर है, लेकिन जबकि पूरे देश में चार परसेंट ऐसे लोग हैं जिनके पास खुद का ट्रैक्टर है। तो, तो मुझे बहुत चीज़ें डिस्टर्ब करती हैं कि आखिर पंजाब किसान क्यों हैं। अब पंजाब किसान के पीछे एक कारण है, मैं आपको बताता हूं कि वो सबसे आगे क्यों आए हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि पंजाब किसानों के पास देश में सबसे ज़्यादा भूमि है, मतलब एक तरीके से कहें तो वो ज़मींदार हैं। पूरे देश में एवरेज जो भूमि है लोगों के पास, किसानों के पास, वो एक हेक्टेयर से भी कम है। जबकि पंजाब के राज्यों में, जबकि पंजाब में हर व्यक्ति के पास, जबकि पंजाब में हर व्यक्ति के पास तीन, साढ़े तीन हेक्टेयर से भी ज़्यादा भूमि है, तो वो उनके पास ज़्यादा लाभ होगा। उनको अगर कोई भी सरकार योजना देती है तो उनको सबसे ज़्यादा लाभ होगा। लेकिन इन सब चीज़ों के अलावा अगर आप ध्यान से देखें पॉलिटिकल तो रूप से देखें अगर आप, तो पंजाब एक ऐसा राज्य है, पंजाब के अलावा बंगाल एक ऐसा राज्य है जहाँ पे bjp की गवर्नमेंट जो है, bjp का संगठन जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर दिखाई पड़ता है और वहाँ पर चीज़ें हो रही हैं। तो ये कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है। ये भी चीज़ें एक तरीके से मैं समझता हूँ कि उसी से मोटिवेटेड है कि वहाँ पर पॉलिटिक्स में कांग्रेस का ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, आप आम आदमी पार्टी का ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, तो bjp वहाँ पर अपना वो पॉइंट टच नहीं कर पाती कि वो लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाए और लोग उसके खिलाफ ना जा पाएँ। जैसे कि मैं आ, मतलब जो Kisan Andolan है उनके जो लोग हैं उनका बयान सुनता हूँ तो वो कहते हैं कि सरकार हमें या तो हमारी मांगे मान ले, हमें एमएसपी गारंटी दे, बाकी ग्यारह मांगे मान ले, ये तो हमें दिल्ली जाने दे। अब भाई आप दिल्ली जाके क्या करोगे? वहाँ भी आंदोलन ही करना है, यहाँ भी आंदोलन ही करना है आपको। वहाँ पर आपको और बड़ी मीडिया कवरेज करेगी, वहाँ पर आपको वर्ल्ड की मीडिया भी कवरेज कर लेगी, इतना ही होगा, ठीक है। आपको आपकी मांगे मनवाना ना यार, प्रोटेस्ट थोड़ी करना है। प्रोटेस्ट करना थोड़ी टारगेट है, टारगेट तो ये है कि आपकी मांगे मानी जाए। प्रोटेस्ट करना कोई भी टारगेट नहीं होता है। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, हमें दिल्ली जाने दो या तो हमारी मांगे मान लो। अब भाई उनकी सोच है, उनकी थिंकिंग है, क्या करते हैं वो।